Doston aaj ki is video में मैं आपको बताने वाला हूं Aadhar card के बारे में। Aadhar card की तरफ से एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि अब आपको अपने Aadhar card में अपडेट करने के लिए Aadhaar सेंटर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने Aadhar card में name, date of birth, gender या फिर Address और लैंग्वेज आप online अपने मोबाइल या laptop update कर सकते हैं, जिसके लिए दोस्तों आपका Aadhar card से Mobile Number लिंक होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर Aadhar card से Mobile Number लिंक नहीं रहेगा तो आप ये अपडेट online नहीं कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Aadhar card में online update kaise kar सकते हैं। इसके लिए आपको Aadhaar सेंटर जाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है U I D A I dot G O V dot in, या फिर पर्टिकुलर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगी, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। जैसे ही दोस्तों इस वेबसाइट पर आएंगे कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने आएगा। आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट Aadhaar. इस पर दोस्तों आप आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा update your address online. Just इस पर आपको क्लिक करना है। इसी से दोस्तों आप Aadhar card से रिलेटेड और भी अपडेट कर सकते हैं। स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है name, date of birth, gender, address, language. अगर दोस्तों आपके Aadhar card में हिंदी लैंग्वेज है और आप उसमें मराठी या गुजराती लैंग्वेज कराना चाहते हैं तो यहाँ से आप लैंग्वेज भी चेंज करा सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ और मेंशन है कि registered mobile number is mandatory for online Aadhaar update, यानी online Aadhaar update के लिए आपका रजिस्टर्ड Mobile Number होना ज़रूरी है, क्योंकि आपके Mobile Number पर ओटीपी जाएगा और उस ओटीपी को आपको वेरीफाई करना होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्रोसीड टू अपडेट Aadhaar पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर आपको Aadhaar online update करने के लिए यहाँ पर आपको अपना Aadhaar नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा फिल करना है, सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके Mobile Number पर ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है और लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लॉगिन हो जाएंगे कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने आएगा। थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है अपडेट Demographic डाटा करना चाहते हैं या फिर update address view a secret code. तो यहाँ पर दोस्तों अपडेट आपको Demographic डाटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सीक्रेट कोड में नहीं जाना है, क्योंकि सीक्रेट कोड दोस्तों जनरेट करना पड़ता है, वो Aadhar card की तरफ से आता है, तभी आप उसके थ्रू कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पूछा जा रहा है आपसे सबसे पहले कि आप अपने Aadhar card में क्या-क्या अपडेट कराना चाहते हैं। अगर दोस्तों आप लैंग्वेज अपडेट कराना चाहते हैं तो यहाँ पर लैंग्वेज पर क्लिक करेंगे। अगर लैंग्वेज अपडेट नहीं कराना चाहते हैं तो लैंग्वेज पर क्लिक नहीं करेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखना है कि जो आप नेम रहेगा आपका तो आप अपने Aadhaar card में केवल तीन बार Name अपडेट करा सकते हैं, Gender आप एक बार अपडेट करा सकते हैं और यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ केवल एक बार अपडेट करा सकते हैं। लेकिन जो आपका Address रहेगा दोस्तों उसको महीने में आप एक बार अपडेट करा सकते हैं, यानी आप साल में बारह बार अपडेट करा सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ भी है, इसको आप देख सकते हैं। अगर Name अपडेट कराना चाहते हैं तो Name पर क्लिक करेंगे, डेट ऑफ बर्थ अपडेट कराना चाहते हैं तो डेट ऑफ बर्थ पर क्लिक करेंगे, Address भी अपडेट कराना चाहते हैं तो Address पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं अपना डेट ऑफ बर्थ और Address अपडेट कराना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि Mobile Number और Email आईडी का भी ऑप्शन है, लेकिन इसमें अभी आप अपडेट नहीं करा सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात ध्यान में रखना है कि जितने भी आप अपडेट कराएंगे उसका एक स्कैन डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना पड़ेगा। जैसे अगर आप Name अपडेट करा रहे हैं तो अपने Name का एक कोई डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ करा रहे हैं तो आपको अपना डेट ऑफ बर्थ का कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। अगर Address अपडेट करा रहे हैं तो Address का कोई डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने एक पॉपअप खुलकर आएगा। यहाँ पर आपको टर्म को एक्सेप्ट करना है, प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने डेट ऑफ बर्थ और Address आ जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपना करेक्ट डेट ऑफ बर्थ डालना होता है। आपको ये कैलेंडर मिल जाएगा, कैलेंडर के थ्रू आप अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज करा सकते हैं। सबसे पहले आपको ईयर मिल जाएगा, तो यहाँ से आप अपना ईयर चूज़ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको मंथ वगैरह चूज़ करने के लिए ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से दोस्तों आप अपना मंथ चूज़ करेंगे। उसके बाद यहाँ सेट पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपका करेक्ट डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कोई एक वैलिड डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, जिसके लिए दोस्तों यहाँ सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आपको बताया जा रहा है कि आप क्या-क्या डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं पैन कार्ड अपलोड करूँगा, तो यहाँ पर पैन कार्ड चूज़ कर लेंगे। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे, परमिशन मांगेगा, आप अलाउ कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर कैमरा से भी आप क्लिक कर सकते हैं अपना पैन कार्ड, या फिर अगर आप फाइल मैनेजर में रखे हैं तो वहाँ से भी आप इसे चूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात ध्यान में रखना है कि जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे वो आपका दो एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और J P E G, P N G और पी डी एफ फॉर्मेट में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपका पुराना वाला Address आ जाएगा। Address आपको नया वाला यहाँ पर आपको फिल करना होता है। जैसे यहाँ पर आप केयर ऑफ डालेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना बिल्डिंग अपार्टमेंट नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्ट्रीट रोड लाइन नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप अपना एरिया, लोकेलिटी, सेक्टर वगैरह डाल सकते हैं, लैंडमार्क डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड डालना है। उसके बाद यहाँ से आप अपना विलेज वगैरह चूज़ करेंगे। यहाँ से आप अपना पोस्ट ऑफिस डालेंगे, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट डालेंगे, स्टेट आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको एक स्कैन डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा अपने Address प्रूफ के लिए। उसके बाद यहाँ सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि आप क्या Address प्रूफ में देना चाहते हैं, ration card, voter ID card, driving licence, जो भी आप देना चाहते हैं उसको आपको चूज करना है। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है और डॉक्यूमेंट आपको अपलोड कर देना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्रीव्यू का ऑप्शन मिलेगा। प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपकी डिटेल्स पूरी प्रीव्यू हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों जो आपने डिटेल फिल किया है, अगर उसमें आप एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एडिट का बटन मिलेगा। एडिट करना चाहते हैं तो एडिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा जो दिख रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पर डालना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके रजिस्टर्ड Mobile Number पर ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टर्म मिल जाएगी, टर्म को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों आप पेमेंट पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब यहाँ से आपको फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना होता है, जो भी आप अपडेट कराना चाहते हैं। तो यहाँ से आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। जिस भी मेथड से आप पेमेंट करना चाहते हैं तो उसको आपको चूज़ करना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैंक सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपको पेमेंट कर देना है। जैसे दोस्तों आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है, उसके बाद आपको यूआरएन नंबर जनरेट कर दिया जाता है और आपका पाँच से छः दिन में जो भी आपने अपडेट कराया है वो अपडेट हो जाता है। उसके बाद दोस्तों अगर आप स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि जो आपने online अपडेट कराया है वो अपडेट हुआ है या नहीं, तो यहाँ पर आप उसी पेज पर आएंगे और यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर आपको अपडेट आधार वाले ऑप्शन पर आना है। या तो यहाँ पर दोस्तों अगेन आपको अपडेट your address online वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा चेक अपडेट स्टेटस का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना आधार नंबर डालना होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको यूआरएन नंबर जो मिलता है फोर्टीन डिजिट का यूआरएन नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा डालना होता है। उसके बाद आपको चेक स्टेटस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप चेक स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो आपका Aadhar card का जो भी अपडेट का स्टेटस रहेगा तो आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर मोस्टली आपको सेवन डेज़ का टाइम लगता है। सेवन डेज़ के अंदर आपका अपडेट हो जाता है। अगर दोस्तों आप पीवीसी Aadhar card यानी प्लास्टिक का Aadhar card भी मंगवाना चाहते हैं तो उसका भी पचास रुपये चार्ज है। उस पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूं कि आप PVC Aadhaar card, valid Aadhaar card है दोस्तों, आप कैसे online मंगवा सकते हैं। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो की लिंक पर्टिकुलर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस वीडियो को डायरेक्ट जाके देख सकते हैं और अपना प्लास्टिक का Aadhar card मंगवा सकते हैं। I hope दोस्तों कि आपको ये Aadhar card की अपडेट पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर, या फिर पर्टिकुलर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगी, वहाँ से ही फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।
एक मंदिर, दरगाह या गुरुद्वारा नहीं छोड़ा था जहां इसके मिलने की मन्नत ना मांगी हो। स्टेशन पर खो गई थी ये रितु, मेरी बेटी।
और देखो ना, ये मिली भी तो कैसे, इन उंगलियों के निशान से। Aadhar card बनवाया था इसका, तब काम आया। नहीं तो पता नहीं, आप भी अपने बच्चों का Aadhar card बनवा लेना प्लीज।
सुना, वो आधार में बच्चों की फिंगरप्रिंट लेते हैं ना?
उससे कोई भी खोए हुए बच्चे को अपने घर तक पहुंचा सकता है।
कई बच्चों को अपने परिवार से मिलाया है आधार ने।
ये तो मैंने सोचा ही नहीं था।
तो अब सोच लो।
पूरे देश में कहीं भी हो, आधार से ही तो छोटे बड़े सबको मिली है एक सी पहचान। तो पेरेंट्स, आधार अपना लो, फायदे में रहोगे।